Ipl 2020 में भले ही इंडियंस टीम को जीत का दावेदार माना जा रहा है, लेकिन टीम इंडिया के मौजूदा कप्तान Virat kohli की कप्तानी वाली रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम इस बार आईपीएल के खिताब पर कब्जा जमा ले तो इसमें हैरानी वाली बात नहीं होगी। दरअसल देखा जाए तो आईपीएल के हर सीजन में एक से बढ़कर एक दिग्गज गेंदबाज और बल्लेबाज रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम में होते हैं। बावजूद इसके भी अभी तक आईपीएल का एक भी खिताब आरसीबी के हाथ नहीं लगा है। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने दोस्तों तो इस बार आईपीएल में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम का ही दबदबा रहेगा। आपको बता दें कि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के पास एरॉन फिंच, Virat kohli, मोइन अली और AB de Villiers जैसे विश्व चैंपियन बल्लेबाज हैं, जो मैदान पर टिक गए तो दुनिया की किसी भी गेंदबाजी आक्रमण को ध्वस्त करने की क्षमता रखते हैं। इसके अलावा आरसीबी की टीम के पास एक ऐसा धाकड़ ऑलराउंडर बल्लेबाज है जो तेज गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी के दम पर भी किसी भी मैच का रुख मोड़ने की क्षमता रखते हैं। टीम इंडिया के इस बेहतरीन उभरते ऑलराउंडर बल्लेबाज को भारत ही नहीं बल्कि विश्व का सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर बल्लेबाज कहा जा रहा है। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो यह धुरंधर ऑलराउंडर टीम इंडिया में हार्दिक पंड्या की जगह ले सकता है। जी हां, दरअसल हम बात कर रहे हैं आरसीबी की तरफ से खेलने वाले दिग्गज ऑलराउंडर बल्लेबाज Shivam dube की, जो मैदान पर उतरते ही चौके छक्कों की बारिश कर देते हैं। Shivam dube की ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी का दुनिया के किसी भी गेंदबाज के पास कोई तोड़ नहीं है। आरसीबी की टीम में Shivam dube इकलौते ऐसे बल्लेबाज हैं जो एक ओवर में छह छक्के लगाने की क्षमता रखते हैं। हालांकि देखा जाए तो आरसीबी की टीम की दारोमदार AB de Villiers और Virat kohli जैसे दिग्गज बल्लेबाजों के कंधे पर रहेगी। आपको बता दें कि AB de Villiers भले ही अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले चुके हैं, इसके बावजूद आज भी डिविलियर्स की गिनती दुनिया के सबसे बेहतरीन बल्लेबाजों में होती है। खासतौर पर T20 Cricket में AB de Villiers की आक्रामक बल्लेबाजी का कोई जवाब नहीं है। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम के लिए अच्छी बात है कि आईपीएल के सबसे पहले AB de Villiers जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। अभ्यास मैच के दौरान डिविलियर्स की तूफानी बल्लेबाजी देखकर कहा जाए कि इस बार आईपीएल में आरसीबी की टीम चैंपियन बनेगी तो गलत नहीं होगा। अभ्यास मैच के दौरान बल्लेबाजी करने उतरे AB de Villiers पारी की शुरुआत से ही बेहद आक्रामक नजर आए और मात्र 16 गेंद की पारी में उन्होंने 75 रन जड़ दिए।